Welcome to study 24 Udaipur. इस वीडियो में हम Microeconomics व्यष्टि अर्थशास्त्र के 40 multiple choice questions को सोल्व करेंगे। सबसे पहला जो हमारा प्रश्न आज का है, आर्थिक समस्या उत्पन्न होने का प्रमुख कारण क्या है? इकोनॉमिक प्रॉब्लम जो है वो क्यों होती है, उसके क्या कारण हैं? तो किसी भी अर्थव्यवस्था में अगर देखा जाए वहां के लोगों की जो आवश्यकताएं हैं वो क्या होती हैं, असीमित होती हैं। उन असीमित आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अर्थव्यवस्था के पास में संसाधन दुर्लभ होते हैं, सीमित होते हैं और उन दुर्लभ संसाधनों के वैकल्पिक प्रयोग होते हैं। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट देखिए, जब कुल उपयोगिता घटती है तो सीमांत उपयोगिता, कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता के बीच में संबंध के लिए आपको ये डायग्राम हमेशा याद रखना है। इसका जो क्वेश्चन है एग्जाम में अधिकतर पूछा जाता है। तो जब कुल उपयोगिता घटना प्रारंभ हो जाएगी, देखिए यहाँ पे घटना प्रारंभ हो गई है इस जगह, तो यहाँ पर अगर हम देखें सीमांत उपयोगिता क्या है, माइनस में है, ऋणात्मक है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन कि जब कुल उपयोगिता घटती है तो सीमांत उपयोगिता क्या होती है, ऋणात्मक होती है, ठीक है, घटती हुई होती है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नहीं दे रखा है तो हो जाएगा ऑप्शन बी होना चाहिए, घटती हुई। यहाँ पे घटती हुई के साथ में हम कह सकते हैं ऋणात्मक भी होती है, क्योंकि देखिए जो सीमांत उपयोगिता है वो हमेशा क्या होती है, घटती है। और जब कुल उपयोगिता घटना प्रारंभ हो जाएगी तो सीमांत उपयोगिता क्या हो जाती है, घटती तो है लेकिन ऋणात्मक होती है। नेक्स्ट देखिए, जब कुल सीमांत उपयोगिता शून्य हो तो कुल उपयोगिता क्या होगी। अभी जो हमने डायग्राम बनाया है यह आपका कुल उपयोगिता वक्र है और यहाँ पे सीमांत उपयोगिता शून्य है। तो जब सीमांत उपयोगिता शून्य है उस समय कुल उपयोगिता क्या होती है, अधिकतम होती है, मैक्सिमम होती है। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, गोसेन का प्रथम नियम कहलाता है। गोसेन का प्रथम नियम किसको कहते हैं, सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम को। और जो समसीमांत उपयोगिता नियम है, लॉ ऑफ इक्विमार्जिनल यूटिलिटी को गोसेन का द्वितीय नियम कहते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट देखिए, मांग का नियम स्पष्ट करता है। मांग का नियम क्या बताता है कि जब किसी वस्तु की कीमत बढ़ेगी तो उसकी मांगी जाने वाली मात्रा कम हो जाती है, और कीमत अगर कम होती है तो वस्तु की मांग क्या होगी, अधिक होगी। कीमत और मांग में विपरीत संबंध को दर्शाता है मांग का नियम। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कीमत एवं मांग मात्रा में विपरीत संबंध को दर्शाता है।
नेक्स्ट देखिए, गिफिन विरोधाभास का संबंध किन वस्तुओं से है? देखिए, गिफिन विरोधाभास जो गिफिन अर्थशास्त्री का नाम है, उन्होंने घटिया वस्तुओं के संदर्भ में बताया था कि कीमत और मांग में धनात्मक संबंध होता है। तो गिफिन विरोधाभास जो है वो घटिया वस्तुओं के साथ में संबंधित है और गिफिन विरोधाभास मांग का नियम का जस्ट अपोजिट है। मांग का नियम क्या कहता है? कीमत और मांग में विपरीत संबंध पाया जाता है, जबकि कुछ घटिया वस्तुएं ऐसी होती हैं जहाँ पे कीमत बढ़ने पर उन वस्तुओं की मांग बढ़ती है और कीमत में कमी होने पर उन वस्तुओं की मांग कम हो जाती है, जहाँ पे मांग का नियम क्रियाशील नहीं होता है या मांग वक्र का ढाल धनात्मक होता है। नेक्स्ट देखिए, उपभोक्ता की आय बढ़ने पर यदि वस्तु की मांग बढ़ती है तो इसे क्या कहा जाएगा? देखिए, कीमत कम होने पर अगर मांग बढ़ती है तो इसे कहा जाएगा मांग में विस्तार। लेकिन अगर उपभोक्ता की आय बढ़ती है, आय बढ़ने पर अगर मांग बढ़ेगी, इसको क्या कहा जाएगा? मांग में वृद्धि कहा जाएगा, इंक्रीज इन डिमांड। नेक्स्ट देखिए, मांग में निम्न में से कौन सा तत्व शामिल नहीं होता है? किसी वस्तु की मांग में वस्तु को प्राप्त करने की इच्छा, उस इच्छा पूर्ति के लिए पर्याप्त मात्रा में साधन, या इन सभी को मिला के हम आवश्यकता कह सकते हैं। वस्तु की कीमत और समय शामिल होते हैं, उपयोगिता, ठीक है, ये मांग का तत्व नहीं है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से अर्थव्यवस्था की प्रमुख केंद्रीय समस्या नहीं है। ठीक है, किसी अर्थव्यवस्था की तीन प्रमुख केंद्रीय समस्या होती हैं, उत्पादन क्या किया जाए, उत्पादन कैसे किया जाए और उत्पादन किसके लिए किया जाए। उत्पादन कब किया जाए, ये आर्थिक समस्या केंद्रीय समस्या नहीं होती है। नेक्स्ट देखिए, अर्थशास्त्र की चयन संबंधी परिभाषा के प्रतिपादक अर्थशास्त्री। ठीक है, अर्थशास्त्र की जो चयन संबंधी परिभाषा है वो किसके द्वारा दी गई है? रॉबिन्स के द्वारा। ठीक है, जो दुर्लभता संबंधी परिभाषा है वो, ठीक है, ऑप्शन आपका बी। अगला देखिए, उदासीनता वक्र विश्लेषण के अनुसार उपभोक्ता के इष्टतम चयन की शर्त नहीं है। ठीक है, एक उपभोक्ता को अधिकतम संतुष्टि कैसे प्राप्त होगी, कहां पे प्राप्त होगी? उदासीनता वक्र विश्लेषण में अगर हम देखें या उपभोक्ता का संतुलन जिसको हम कह सकते हैं, इसमें दो शर्तें हैं। ठीक है, पहली शर्त क्या है कि जो उदासीनता वक्र का ढाल है या बजट रेखा का ढाल है वो बराबर होना चाहिए, और इसी को हम कह सकते हैं कि उदासीनता वक्र जो है वो बजट रेखा को स्पर्श करें। और दूसरी शर्त क्या है कि जो तटस्थता वक्र है, उदासीनता वक्र है, इनडिफरेंस कर्व, वो कैसा होना चाहिए? कॉन्वेक्स होना चाहिए। ठीक है, नतोदर नहीं होना चाहिए, उन्नतोदर होना चाहिए। तो यहाँ पे पूछा हुआ है इष्टतम शर्त इनमें से कौन सी नहीं है, तो आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा।
नेक्स्ट देखिए, क्रमवाचक विश्लेषण अनुसार उपयोगिता है। देखिए, उपयोगिता को मापने की दो विचारधारा हैं। प्राचीन विचारधारा, गणनावाचक विचारधारा, जिसके अनुसार उपयोगिता को संख्या के रूप में मापा जा सकता है, और आधुनिक विचारधारा जो क्रमवाचक विश्लेषण है उसके अनुसार अगर हम देखें तो उपयोगिता को संख्या के रूप में नहीं मापा जा सकता है, हम केवल क्या कर सकते हैं, उनको ऑर्डर क्रम में जमा सकते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी होगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से उपयोगिता विश्लेषण की मान्यता नहीं है। तो उपयोगिता को संख्या के रूप में मापा जा सकता है, ये मान्यता है। वस्तुएँ विभाजनीय होती है, ये मान्यता है, ठीक है, अविभाजनीय होती हैं, ये मान्यता नहीं है। फिर वस्तु की सभी इकाइयाँ समरूप होती हैं और उपभोक्ता विवेकशील होता है, ये सारी मान्यताएँ हैं। तो ऑप्शन आपका बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से उदासीनता वक्र की विशेषता नहीं है पूछा हुआ है, ठीक है। उदासीनता वक्र का ढाल ऋणात्मक होता है, बिल्कुल सही है। फिर उदासीनता वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नत दर होता है, कॉन्वेक्स होता है, ये भी बिल्कुल सही है। फिर ये वक्र एक दूसरे को काटते नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है। फिर ये धनात्मक ढाल के होते हैं, ये विशेषता नहीं है, ठीक है। जो उदासीनता वक्र होते हैं वो किस ढाल के होते हैं, ऋणात्मक ढाल के होते हैं। नेक्स्ट देखिए फिफ्टींथ, कीमत प्रभाव योग होता है। प्राइस इफेक्ट जो होता है वो किसका योग होता है, आय प्रभाव और प्रतिस्थापन प्रभाव का। आय प्रभाव और प्रतिस्थापन प्रभाव का योग होता है कीमत प्रभाव। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आय एवं प्रतिस्थापन प्रभाव का योग क्या होता है, कीमत प्रभाव। नेक्स्ट है, मांग की कीमत लोच है। देखिए, जब हमने मांग का नियम पढ़ा था, मांग का नियम एक तरह से क्या है, गुणात्मक माप होता है। वो दर्शाता है कि कीमत बढ़ेगी तो मांग कम हो जाएगी, लेकिन कीमत में परिवर्तन से मांग में कितना परिवर्तन होगा उसको मापा जाता है, इसलिए इसको हम मात्रात्मक माप कहेंगे। मांग की कीमत लोच क्या है, मात्रात्मक माप है, क्वांटिटेटिव मेजरमेंट है। फिर नेक्स्ट है, जब वस्तु की कीमत में परिवर्तन की तुलना में मांग मात्रा में अधिक अनुपात में परिवर्तन हो, जैसे वस्तु की कीमत में अगर 10% का परिवर्तन हो और मांग में अगर अधिक अनुपात में माना कि 20% का परिवर्तन हो जाए, तो जब मांग में अधिक अनुपात में परिवर्तन होगा तो हम क्या कहेंगे, मांग की लोच क्या है, इकाई से अधिक है, या जिसको हम कह सकते हैं सापेक्षतया लोचदार, relatively elastic demand, option B.
नेक्स्ट देखिए, पूर्णतया बेलोचदार मांग की स्थिति में मांग वक्र का आकार कैसा होगा? पूर्णतया बेलोचदार जिसमें कीमत में परिवर्तन होने से वस्तु की मांग में परिवर्तन नहीं होता है, तो पूर्णतया बेलोचदार की स्थिति में क्या होगा? मांग वक्र का जो ढाल है वो वाई अक्ष के समानांतर होगा। ये आपका वाई अक्ष है, वाई अक्ष के समानांतर होता है, पैरेलल होता है, जिसको हम कह सकते हैं वर्टिकल, लंबवत होगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, यदि मांग की लोच इकाई से अधिक हो तो कीमत एवं व्यय में जो संबंध होगा। देखिए मांग की कीमत लोच मापने की जो व्यय विधि है उसके अनुसार देखें तो जब कीमत और व्यय में विपरीत संबंध होता है तो हम क्या कहेंगे, मांग की लोच क्या है, इकाई से अधिक। विपरीत संबंध का मतलब क्या हो गया, कीमत बढ़ने पर जब उपभोक्ता द्वारा वस्तु पे किया जाने वाला व्यय कम हो जाए और कीमत में कमी होने पर अगर व्यय बढ़ जाता है, तो जब वे विपरीत संबंध होता है तो मांग की लोच कैसी होगी, इकाई से अधिक होती है। इकाई से कम कब होगी, जब कीमत और व्यय में एक ही दिशा में परिवर्तन होता है और जब कुल व्यय स्थिर रहता है तो हम कहेंगे मांग की लोच क्या है, इकाई के बराबर है। नेक्स्ट है स्थानापन्न वस्तु की स्थिति में मांग की आड़ी लोच। ठीक है, स्थानापन्न वस्तुएं क्या होती हैं, एक वस्तु की जगह हम दूसरी वस्तु का प्रयोग कर सकते हैं। तो जब एक वस्तु की कीमत बढ़ जाएगी तो इसकी जो स्थानापन्न वस्तु है उसकी मांग क्या होगी, बढ़ जाती है। तो स्थानापन्न वस्तु के संदर्भ में मांग की जो आड़ी लोच है, तिरछी लोच है, क्रॉस इलास्टिसिटी, वो कैसी होगी, पॉजिटिव होगी, धनात्मक होगी। एक की कीमत बढ़ने पर दूसरे की मांग बढ़ जाती है। नेक्स्ट देखिए, कीमत उपभोग वक्र जो है वो किनके मध्य संबंध दर्शाता है। नेक्स्ट देखिए, कीमत उपभोग वक्र दर्शाता है। कीमत उपभोग नाम से समझ में आ जाएगा कि जो कीमत उपभोग वक्र है वो क्या दर्शाता है, विभिन्न कीमतों पर उपभोक्ता के द्वारा किसी वस्तु की मांगे जाने वाली मात्रा को। तो कीमत एवं मांग में संबंध को दर्शाता है। अगला है, निकृष्ट वस्तुओं की स्थिति में एंजिल वक्र का आकार होगा। देखिए एंजिल वक्र की जो अवधारणा है वो जर्मन अर्थशास्त्री एंजिल, अर्नस्ट एंजिल के द्वारा दी गई थी और उन्होंने क्या किया था, विभिन्न पारिवारिक बजटों का अध्ययन किया था। मतलब आय के विभिन्न स्तरों पर किसी वस्तु विशेष की कितनी मात्रा उपभोक्ता के द्वारा खरीदी जाती है, इसको स्पष्ट करने का प्रयास किया गया था। अब अनिवार्य वस्तुओं के संदर्भ में अगर हम देखें तो एंजिल वक्र का आकार कैसा होगा, धनात्मक ढाल का होता है। विलासिता वस्तुओं की स्थिति में भी कैसा होता है, धनात्मक ढाल का होगा। लेकिन जब वस्तुएं घटिया वस्तुएं हैं, इंफीरियर गुड्स होती हैं, तो उनमें जो ढाल है वो कैसा होगा, ऋणात्मक ढाल का होगा। मतलब आय बढ़ने के साथ में इन वस्तुओं का जो प्रयोग है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा।
फिर नेक्स्ट देखिए, स्लट्स्की के प्रतिस्थापन प्रभाव में उपभोक्ता वस्तुओं की कीमत में परिवर्तन होने पर, देखिए वस्तु की कीमत अगर कम हो जाती है तो स्लट्स्की प्रतिस्थापन प्रभाव में क्या होगा, उपभोक्ता जो है वो ऊंचे उदासीनता वक्र पे शिफ्ट हो जाएगा और कीमत अगर बढ़ जाएगी तो वो नीचे वाले तटस्थता वक्र पे आ जाएगा। तो स्लट्स्की के प्रतिस्थापन प्रभाव में क्या होता है, उपभोक्ता जो होता है उसका जो उदासीनता वक्र है वो बदल जाएगा। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। और यहाँ पे अगर आपको हिक्स के बारे में पूछा जाए तो हिक्स का जो प्रतिस्थापन प्रभाव है उसमें उपभोक्ता उसी उदासीनता वक्र पर गमन करेगा, मूवमेंट जो होगा वो उसी उदासीनता वक्र पे होता है। नेक्स्ट है, प्रकट अधिमान सिद्धांत का प्रतिपादन किस अर्थशास्त्री के द्वारा किया गया? प्रकट अधिमान सिद्धांत की अवधारणा किसने दी थी? प्रोफेसर सैमुअल्सन ने। नेक्स्ट देखिए, मांग वक्र का आकार अतिपरवलय, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, उस स्थिति में होगा जब मांग की लोच, देखिए मांग की लोच जब इकाई के बराबर होती है तो इस स्थिति में जो हमारा मांग वक्र है उसका आकार कैसा होगा, आयताकार अतिपरवलय रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। ठीक है, जो क्या दर्शाता है कि जब वस्तु की कीमत ओ से लेकर पी है, ठीक है, उस समय उपभोक्ता का जो खर्चा है वो कितना है, ओ पी क्यू एम के बराबर। ये वाला जो रेक्टेंगल है, आयत है, उसका क्षेत्रफल बराबर होगा, किसके बराबर होगा, जब वस्तु की कीमत कम होके पी वन हो जाए, तो वस्तु की कीमत कम होने से क्या होगा, मांगी जाने वाली मात्रा बढ़ जाएगी। इसको हमने नाम दे दिया एम वन। अब यहाँ पे जो ये रेक्टेंगल है, आयत है, कौन सा वाला, ओ पी वन, इसको आपने नाम दे दिया क्यू वन, ये। तो इसका जो क्षेत्रफल होता है, एरिया होता है, वो ओ पी क्यू एम वाले आयत रेक्टेंगल के बराबर है। ऐसा कब होता है, जब मांग की लोच इकाई के बराबर होती है। तो ऐसे मांग वक्र को क्या कहा जाएगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, हिंदी में इसको कहते हैं आयताकार अतिपरवलय हम कह सकते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए। फिर नेक्स्ट देखिए, विलासिता वस्तुओं की स्थिति में मांग की लोच। देखिए विलासिता वाली वस्तुएं क्या होती हैं, जब कीमत कम हो जाती हैं तो जिन वस्तुओं का उपभोग उपभोक्ता बढ़ा देता है और महंगी होने पर उनका उपभोग वो कम कर देता है। तो विलासिता वाली वस्तुओं की स्थिति में मांग की लोच क्या होगी, इकाई से अधिक। नेक्स्ट है, मांग का नियम कीमत एवं मांग में संबंध दर्शाता है। कीमत और मांग में किस प्रकार का संबंध है, विपरीत, ऋणात्मक, मतलब कीमत जब बढ़ेगी तो मांग क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसको अर्थशास्त्र में हम कहते हैं ऋणात्मक संबंध। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। फिर है नेक्स्ट, उपभोक्ता बचत का माप सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? देखिए, उपभोक्ता बचत की जो अवधारणा है वो सबसे पहले दी गई थी ड्यूपिट के द्वारा, और बाद में इसका जो वैज्ञानिक विश्लेषण है वो किसके द्वारा किया गया था? मार्शल के द्वारा। तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला देखिए, अर्थशास्त्र में सेटेरिस पारिबस का अर्थ क्या होता है? ठीक है, सेटेरिस पारिबस का मतलब कोई भी सिद्धांत होता है तो उनमें हम क्या करते हैं, कुछ तत्वों को स्थिर मान लेते हैं जिनको कहा जाता है अन्य बातें स्थिर रहें। तो अन्य बातें स्थिर रहने की जो मान्यता है उसको हम क्या कहते हैं, सेटेरिस पारिबस कहते हैं। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, अन्य बातें स्थिर रहें, other things remaining constant. Next है, पूर्ण प्रतिस्थापन वस्तुओं के संदर्भ में प्रतिस्थापन की सीमांत दर। देखिए, जब दो वस्तुएं पूर्ण प्रतिस्थापन हैं तो जो इनडिफरेंस कर्व है, तटस्थता वक्र है, उसका आकार क्या होगा, ऋणात्मक ढाल की एक सीधी रेखा के रूप में होगा। और ऐसी स्थिति में जो प्रतिस्थापन की सीमांत दर है एम आर एस, वो क्या होती हैं, स्थिर होती हैं। Correct answer option C. Next देखिए, यदि प्रतिस्थापन की सीमांत दर स्थिर हो तो उदासीनता वक्र का आकार होगा। अभी हमने देखा था कि प्रतिस्थापन की सीमांत दर स्थिर होने पर उदासीनता वक्र इनडिफरेंस कर्व जो है वो कैसा होगा, ऋणात्मक ढाल का होगा और सीधी रेखा के रूप में होगा। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, ऋणात्मक ढाल और सीधी रेखा के रूप में होगा। ये क्या दर्शाता है, प्रतिस्थापन की सीमांत दर स्थिर है। अगला देखिए, यदि उदासीनता वक्र एल आकृति का है, देखिए उदासीनता वक्र अगर एल आकृति का, इसका मतलब क्या हो गया, दो वस्तुएं जो है वो क्या हैं, पूरक वस्तुएं हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। और प्रतिस्थापन वस्तुओं के संदर्भ में कैसा होगा, एक सीधी रेखा के रूप में नीचे की ओर गिरता हुआ। अगला देखिए, एक ही मांग वक्र पर संचलन को कहा जाता है। जब वस्तु की कीमत में परिवर्तन से मांग में परिवर्तन होता है। जब वस्तु की कीमत O से लेकर P है, उसमें मांग कितनी है, O से लेकर Q, और कीमत कम होके P1 हो जाए तो मांग बढ़ के कितनी हो जाए, Q1 हो जाए। तो ये A बिंदु से B बिंदु की तरफ या B बिंदु से A बिंदु की तरफ जो गमन होता है वो किस कारण से होता है, वस्तु की कीमत में परिवर्तन के कारण होता है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। और अन्य तत्वों में परिवर्तन, अन्य तत्व जैसे स्थानापन्न वस्तु की कीमत में परिवर्तन हो जाए, उपभोक्ता की रुचि फैशन में परिवर्तन हो जाए, उपभोक्ता की आय में परिवर्तन हो जाए, तो इससे क्या होगा, जो मांग वक्र है वो खिसक जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा, ऊपर की ओर भी शिफ्ट हो सकता है, नीचे की ओर भी शिफ्ट हो सकता है।
अगला देखिए, निम्नलिखित में से एंजिल वक्र की अवधारणा, एंजिल वक्र की जो अवधारणा है वो एक तरह से हम कह सकते हैं एंजिल का उपभोग नियम कह सकते हैं कि आय बढ़ने के साथ में जैसे लोगों का भोजन पर जो अनुपात होता है व्यय किया जाने वाला वो कम हो जाता है। मतलब उन्होंने पारिवारिक बजट का अध्ययन लेके उपभोग के नियम का प्रतिपादन किया था। तो यहाँ पे आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, विंकुचित मांग वक्र, किंक्ड डिमांड कर्व का जो कंसेप्ट है वो किस अर्थशास्त्री के द्वारा दिया गया? अल्पाधिकार ओलिगोपोली मार्केट से संबंधित है और ये जो अवधारणा दी गई वो दी गई है पॉल एम स्वीजी के द्वारा। नेक्स्ट है, वस्तु की कीमत के अतिरिक्त अन्य तत्वों में परिवर्तन से मांग बढ़ने पर क्या होगा? तो इससे क्या होगा, मांग अगर बढ़ेगी तो मांग वक्र दाईं ओर शिफ्ट हो जाएगा, राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। और मांग में अगर कमी होती है तो मांग वक्र क्या होगा, बाईं ओर शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर वस्तु की कीमत के अतिरिक्त पूछा, अतिरिक्त का मतलब जैसे कि उपभोक्ता की आय हो सकती है, रुचि फैशन हो सकते हैं, उपभोक्ता के संबंधित वस्तुओं की कीमतें हो सकती हैं, तो अन्य तत्वों में परिवर्तन के कारण अगर मांग बढ़ेगी तो इसको हम कहते हैं मांग में वृद्धि कहते हैं, और मांग वक्र क्या होगा, दाईं ओर शिफ्ट हो जाएगा। मांग वक्र पर नीचे की ओर गति और मांग वक्र पर ऊपर की ओर गति जो है वो किस कारण से होगी, कीमत में परिवर्तन के कारण। जबकि यहाँ पे पूछा हुआ है कीमत के अतिरिक्त अन्य तत्वों में परिवर्तन, इसलिए आपका आंसर कौन सा हुआ, ऑप्शन सी हुआ था। फिर अगला देखिए, मांग वक्र के किसी विशेष बिंदु पर अगर लोच ज्ञात करनी है, मांग वक्र के किसी एक बिंदु पर लोच ज्ञात करने के लिए बिंदु विधि या ज्यामिति विधि का प्रयोग किया जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए, घटिया वस्तुओं के लिए मांग की आय लोच। घटिया वस्तुओं के संदर्भ में क्या होगा, अगर उपभोक्ता की आय बढ़ती तो वो क्या करते हैं, अच्छी वस्तुओं का प्रयोग करेंगे, और घटिया वस्तुओं की जो मांग है वो क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो यहाँ पे किस प्रकार का संबंध है, विपरीत या ऋणात्मक संबंध हम कह सकते हैं। घटिया वस्तुओं के लिए मांग की आय लोच कैसी होगी, ऋणात्मक होगी। फिर देखिए नेक्स्ट, निम्न में से किसी वस्तु का चुनाव कीजिए जिसकी मांग की कीमत, जिसकी मांग कीमत में परिवर्तन होने पर अपरिवर्तित रहेगी। ठीक है, हमको उस वस्तु को देखना है इनमें से जिस वस्तु की जो मांग है वो कीमत परिवर्तन के साथ में परिवर्तित नहीं होगी। मतलब जो वस्तु स्थिर मात्रा में प्रयोग की जाती है वो कौन सी है इनमें से, नमक। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। नमक अगर महंगा हो जाए या सस्ता हो जाए उसकी जो प्रयोग की जाने वाली मात्रा है वो क्या होगी, स्थिर होगी। फिर आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, बजट रेखा दाईं ओर कब शिफ्ट होती है?
देखिए, ये हमने बजट रेखा बनाई है। बजट रेखा बनाने के लिए उपभोक्ता की आय और दोनों वस्तुओं की कीमतों को लिया जाता है। फिर ये दाईं ओर शिफ्ट होने का मतलब ऊपर की ओर कब शिफ्ट हो सकती है ऐसे? जब उपभोक्ता की आय क्या हो, बढ़ जाए। ठीक है, उपभोक्ता की आय अगर बढ़ेगी तो बजट रेखा दाईं ओर राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगी। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। और उपभोक्ता की आय में अगर कमी हो जाए तो बजट रेखा क्या होगी, बाईं ओर लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगी। तो आज की क्लास में इतना ही। किसी क्वेश्चन में अगर कोई गलती हो गई है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, उसको मैं एक बार चेक करके आपको वापस बता दूंगा।